नोटिफिकिशन के लिए बेल बटन दबाईए और नए वीडियो की आप्डेट के लिए सब्स्राइब करना ना भूले तो फ्रीज सब्स्राइब जरूर करें नमस्य दोस्तों आपका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल हिट्शाट फिल्म में आज के इस पार्ट में हम देखेंगे यह जो लैप्टॉप है यह लिनो आइडिया पैड थ्री थर्टी मॉडल है यह तो अभी हमें करना क्या है कि यह जो लैप्टॉप जो कीबोड है ठी के यह कीबोड अगर हमें चेंज करना है तो हम कैसे चेंज करेंगे एक्चुली आप देख सकते हों यहां पर जो कीबोड है वह कीबोड यहां से हम नहीं निकाल सकते तो इसके लिए हमें लैप्टॉप को खोलना पड़ेगा हमें लैप्टॉप खोल के इसका प्यों पार्म तो दिखे अभी जैसे जनर ली हम करते क्या है कि जैसे अभी यह पाम रिज्ट के अंदर ही, अगर की बोड आप départка अगल आ उनकी इत रहे हम क्या करती है रहा है चैसे अभी फ़ीम्स को आपको खूल डिक अपर दो तीन चार तीकर उसके बाद कुछ सील होता है तो वह डिया बश्कुरू भी आपको निकाल देना है उसके बाद यहां पर देख सकते हो आप यहां पेबीहे यहां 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 पर तो कि यह सारे इस अपको निकाल देने आप ऑपर के तरब से बिलकुल लगे हुए नहीं है तो इसके लिए आप को करना क्या है। अपको देखें,कर बॉटम केसमें, हजा इसके नहीं है कि यहां से touchpad और keyboard का connection है वो आपको यहां से निकाल लेना है ठीक है यहाँ पर देख सकते हो आप यहाँ पी यह keyboard का connection लगा हुआ है ठीक है यहाँ पर आभी मैं दिखाता हूं आपको यह जो है यहाँ पर यह keyboard का connection लगा हुआ है और यहां पी यह touchpad का correction लगा हुआ है, ठीक है, तो keyboard का correction निकालने के लिए, यहां से मैं, यह जो, इसका जो notch है, इन notch को मैं पहले उपर के तरफ खीज लेता हूँ, ठीक है, यहां पी आप देख सकते हो, यह जो notches है, यह मैंने यहां से निकाल दिये हैं, ठीक है, तो अभी यह touchpad, और जो keyboard है, इसका जो correction है, वो निकल गया, ठीक है, और यहां से, अभी नीचे, मैं यह उठा लेता हूँ, ठीक है, ठीक है, तो हमारा जो palm rest है, तो यहां पे देख सकते हो, आप नीचे से, यह touchpad है, और touchpad का यह जो cable है, यहां पे यह cable गया हुआ था, और यह जो keyboard है, आप देख सकते हो, यहां पे यह keyboard लगा हुआ है, इस जो यह equilibrium plate जो है, इसके नीचे, अगर आपको इसका keyboard अगर change करना है, तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, कि यह जो fitting है, आप देख सकते हो, आप यह plastic यहां पे, melt करके यहां पे, इसे fitting किया रहता है, ठीक है, यह कोई screw से fit नी होता है, तो आपको यह सारे, जो है, यहां से उखाडने होंगे, यह प्लास्टिक यहां पे यह उखाडने होंगे, उखाडने के बाद यह आपका जो प्लेट है, यह असानी से यह निकल आएगा, उसके बाद आप इसका keyboard जो है, वो चेंज कर सकते हैं, मैंने वैसे भी यह, ऐसा वाला जो keyboard होता है, ना, यह जो connection है, यहां पर यह keyboard का connection है, दिखे, यहां पर यह जो है, देख सकते हो आप, यह model number है, उसके बाद यह part number होता है, उसके नीचे, और यह QR code है, यह QR code अगर scan करते हैं, तो सिधे आपको यह, जहां पर भी यह available है, यह keyboard वहाँ पर यह आपको लेके जाएगा, ठीके, तो सेम, ऐसे ही, अगर आपको यह touchpad अगर आपको change करना है, तो यहां पर यह part number लखा हुआ है, तो यह part number से आप भी आप, यह touchpad है, इसे change कर सकते हो, ठीके, तो यहां पर देख सकते हो, आप यह touchpad और यह right click और left click बटन का circuit जो है, यह अलग-अलग है यहां पर, और कुछ laptop में यह circuit जो होता है, वो single circuit होता है, ठीके, यह touchpad का यहां पर यह part number है, और buttons जो है, left click और right click, इसका यहां पर, इसका part number है, ठीके, इसी part number से आप Google पर सर्च करते हो, तो आपको वो मिल जाएगा, ठीके, तो इस तरह से, आपको यह laptop का जो है, काम कर लिना है, ठीके, तो मैं उम् हो, कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, प्लीज इस वीडियो को लाइक करे, शेर करे, और सब्सक्राइब जरर करे, ताकि हमारे आने वाले जो इस वीडियो है, वो आपको मिलते रहे, तो देखते रही है, हिट्षट प्रिल्स, थेंक्यू,